नमस्कार जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार में आपका स्वागत है आई चलते हैं खबरों की ओर क्योंकि लपी जी के मामले में लागत से कम मोले पर बिक्री से होने वाला नुकसान 100 रुपे प्रती सिरेंडर पर पहुँच चुका है इस वज़ा से इसकी कीमितों में बढ़ोतरी हो सकती है सूत्रों ने बताये की रसोई गैस सिलेंडर का दाम कितना बढ़ेगा यह सरकार की अनुबंती पर निर्भर करेगा इससे पहले 6 एक्टूबर को रसोई गैस सिलेंडर के दाम 15 रुपे बढ़ाए गए थे जुलाई में 14.12 किलोग्राम के रसोई गैस सिलेंडर का दाम 90 रुपे बढ़ चुका है मामले की जानकारी रखने वाले सूत्रों ने कहा कि सार्वजनिक छेत्री की पैट्रूलियम विप्रन कमपनियों को खुद्रादाम के लागत की अनुरूप करने की अनुमती नहीं दी गई है इसके अलावा इस अंतर को पाटने के लिए अभी तक सरकार की ओर से कोई सबसीडी भी नहीं दी गई उन्होंने कहा कि अंतराष्ट इस तर पर कीमतों में बढ़ोतरी के बीज एलपीजी की विक्री पर नुकसान 100 रुपे प्रती सेलेंडर पर पहुँच गया है जहां साओधी अरब में एलपीजी की दर इस महीने 60 प्रतीशत के उच्छाल के साथ 800 डॉलर प्रती टन हो गई है हम दिखाते रहें लगातार खबरें इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वैल आइकन की बटन को दबाना न भूले आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें